सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे Electrical Tutorial चैनल पे। यहाँ पर हम लोगों ने two port network से एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को लिया है जो कि है find Y and Z parameters for the network. तो हम लोगों को इस दिए हुए नेटवर्क के लिए Y और Z parameters के वैल्यू को डिटरमाइन करना होगा। यहाँ पर हम लोग पहले बेसिक के सी एल रूल का यूज़ करके Y parameters के वैल्यू को डिटरमाइन करेंगे। तो उसके लिए हम लोगों को इस नोड पर वोल्टेज लेना होगा we one और इस नोड पर वोल्टेज लेना होगा we to और इस नोड पर वोल्टेज लेंगे we three. अब हम लोग पहले पोर्ट के लिए के सी एल इक्वेशन लिखेंगे या नोडल इक्वेशन लिखेंगे। पहले नोड के लिए के सी एल इक्वेशन होगा I one is equal to, इस वाले ब्रांच के लिए लिखेंगे तो हम लोगों को मिलेगा we one upon one. फिर इस वाले ब्रांच के लिए लिखेंगे तो हम लोगों को मिलेगा V one minus V three divided by one by two. अब हम लोग इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे तो ये टू इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हम लोगों को मिलेगा three V one minus two V three और इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन। अब हम लोग आगे इस नोड के लिए नोडल एनालिसिस अप्लाई करेंगे तो हम लोगों को इक्वेशन मिलेगा I two is equal to, इस वाले ब्रांच के लिए लिखेंगे तो V two upon one by two, फिर इस वाले ब्रांच के लिए लिखेंगे तो V two minus V three upon one. अब हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये टू ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हम लोगों को मिलेगा three V two minus V three और इसको नाम दे देंगे इक्वेशन नंबर टू। अब हम लोग इस नोड के लिए नोडल इक्वेशन लिखेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे जीरो, फिर ये वाला करंट इसके लिए लिखेंगे तो हो जाएगा टू we one, फिर इस ब्रांच के लिए लिखेंगे तो हो जाएगा V three minus V one upon one by two, फिर इस वाले ब्रांच के लिए लिखेंगे तो V three minus V two upon one. अब हम लोग इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे और we three के वैल्यू को डिटरमाइन करके इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू पे पुट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि कितना मिलेगा, टू we one वैसे का वैसे ही रहेगा, फिर ये टू ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा two V three minus two V one. फिर ये वाला टर्म वैसे का वैसा ही रहेगा, V three minus V two. अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे ये टू we one और ये टू we one दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसल। टू we three और we three add होकर हम लोगों को मिलेगा थ्री we three और क्या मिलेगा माइनस we to. तो यहाँ पर से हम लोग we three का वैल्यू डिटरमाइन करेंगे we two upon three. अब हम लोग इस we three के वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन पे पुट करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा I one is equal to three V one minus, इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन पे पुट करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा two V two upon three. अब हम लोग इस इक्वेशन को स्टैंडर्ड y parameter के इक्वेशन के साथ कंपेयर करेंगे तो Y one one is equal to हम लोगों को मिला थ्री और Y one two is equal to मिला माइनस टू बाई थ्री। अब हम लोग इसी प्रकार इस we three के वैल्यू को इक्वेशन नंबर टू पे रखेंगे तो I two is equal to हो जाएगा three V two minus V two upon three. अब हम लोग इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा I two is equal to three three ज़ा nine, nine minus one eight, eight V two upon three. अब हम लोग इस इक्वेशन को स्टैंडर्ड y parameter के इक्वेशन के साथ कंपेयर करेंगे तो इस इक्वेशन पे we one वाला टर्म नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा Y two one is equal to zero और वाई टू टू का वैल्यू हो जाएगा एट अपॉन थ्री हो जाएगा। अब हम लोग z parameter calculate करेंगे तो z parameter calculate करने के लिए y parameter का हम लोगों को इन्वर्स कैलकुलेट करना होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों टर्म के पोजीशन को चेंज करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे एट बाई थ्री और यहाँ पर थ्री, और इन दोनों टर्म पे साइन चेंज करेंगे तो यह हो जाएगा जीरो का जीरो और माइनस टू बाई थ्री क्या हो जाएगा प्लस टू बाई थ्री। अब हम लोग इस मैट्रिक्स पे इस मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट को डिवाइड करेंगे तो इन दोनों टर्म का मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा एट और हो जाएगा माइनस जीरो, और इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा एट। अब इस वाले टर्म का सभी टर्म के साथ हम लोग डिवाइड करेंगे, हम लोगों को वैल्यू मिलेगा, कितना वैल्यू मिलेगा, पहले मिलेगा वन बाई थ्री, फिर हम लोगों को मिलेगा वन बाई ट्वेल्व, फिर हम लोगों को मिलेगा ज़ीरो, फिर हम लोगों को मिलेगा थ्री बाई एट। तो यहाँ पर हम लोगों ने z parameters के वैल्यू को डिटरमाइन कर लिया। तो यहाँ पर हमारा आज का यह न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कंप्लीट हुआ। अगर आपको यह बताने का मेथड, समझाने का मेथड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, all the best.